प्रदेश के मुख्य मंतरी प्रिथुराज चवान जी है चवान साथ स्वागा था आपका इविन सर्थुराज सबसे पहले तो ये बताईए सर कि आज हम यहाँ पर जब आए मुंबई हम ने देखा बड़ी चारों तरफ आपके बड़े बड़े पोस्टर्स लेगे हुए है लंबे-लंबे होड़िंज लेगे हुए है मुझे ऐसा लगा जैसे मैं गुचरात में 2012 में मालीजे में घूम रहा था चुकि नरिंद मोदी के भी ऐसे ही पोस्टर्स दिखते थे और लोग तब कहते थे कि मोदी भी अपना चेहरा आगे कर रहे हैं अपने आपको पार्टी का मुख्य चेहरा बनाकर बेच रहे हैं क्या आप भी तो कोई ऐसा प्रयास नहीं कर रहे हैं आप मुख्य मंत्री हैं लेकिन प्रयास क्या आपका वही है निदे कि क्या है कि जो हाली में चुना हुए थे उसमें जो जो उन्हों किया है लोग चाहते हैं कि किस के हाद सद्धा के बागड़ूर दे रहे हैं किस पारटी के हाद में दे रहे हैं लेकिन अब एक Cinema यूग है सारे घट बंदन सरकार चल रही है तो घट बंदन का मुख्या कौन होगा कौन सरकार चलाएगा उसके बारे में लोगों की काफी बड़ी आकांक्षा है और जिस तरह से द्रेंद्र मोदी जी ने अपने सभी नेताओं को परे कर दिया और खुद अपने आप प्रधानमंतरी पत का उम्मिदार बने जो इस देश में पहले कभी नहीं हुआ था हम ऐसा आप तो इंजिनेर हैं चमान साब और आप तो मैं देखता हूँ कि आपकी तो राज़ीती एकदम विपरी था इसके चुकि मोदी जी ने अपनी पार्टी में सब को ख़ड़ी में आपकी बात मानूँ यहां पर आपका हाल यह है कि आपकी ही पार्टी के लोग आपको निप पिक्षित हार हुई उसे काफी सटपटा गय सारे नेता लोग और ढूने लगे कि किस कारेंट से हुई थी और उसके चलते कुछ बाते जरूर कहीं आपका क्या उसमें आपका क्या सुझहाव है आपके मुताबिक आपको क्या लगता है कि क्यों कॉंग्रेस सिर्फ दो सीटो आपके माराश्नों में यह तो बात सारी देश में हुई थी कई राज्यों में जहां पर पर्टिकली हिंदी स्पीकिंग बेल्जों था वहां पर आपने देखा कि कैसे नतीज आये थे जहां पर कॉंग्रेस रूल स्टेट ती चाहिए दिल्ली और राज़ता उत्तर प्रदे कैम्पेंग चला गया जो सोशल मीडिया का उप्यों किया गया और शायद कॉंग्रेस यूपीय सरकार के खिलाफ एक नाराज़ की थी जो भी घटना है घटी उन दोनों के चलते एक तिली में कौन प्रदान मंतरी बनेगा उसके बारे में कोई प्रष्टता नहीं कर पाया थ कि हम वही प्रदान मंतरी बनेगा रही है जैसे अमरीकी राष्टरपती का चुनाव होता है उस तरह के चुनाव बनाने की कोशिश चावान साब यह बता है कि क्या यह बहतर होता आपकी पार्टी के लिए कि जब लोकसभा चुनाव हो रहे थे अगर मनमोहन सिंग को मनमोहन सिंग जी ने अपने आप हटने की गुजारश की थी कई जिगा उन्होंने कहा थे कि राहूल गांदी आए और सत्ता समाले प्रदान मंतरी पत की बात की थी उन्होंने लेकिन पार्टी ने नहीं उचित समझा कि इस तोरान कोई ऐसे बदलाव करना चाहिए राहूल जी को पार्टी के काम के साथ-साथ मंतरी मंदल में आ जाना चीए था एक अनभव करना चाहते कि सरकार चलाने का एक तोज़ूबा करना चीए था लेकिन उन्होंने खुद कहा कि नहीं मैं बिलकुल सरकार में नहीं आऊंगा मैं पार्टी की बागदोर सभालेर होगा हैं दरसल वो आपके सबसे बड़ी मुसीबत हैं वो सबसे बड़ी आपकी कमजोरी है गलत बात है देखिए जो बात हुई वो यूपिय सरकार की कि खिलाब जो लोगों का गुसा था वो गुसा लोगों ने उतारा और हमें सजा दी अब उसमें क्या क्या हुआ हुआ कुछ म उसमें प्रचार करेंगे वो तु कुछ नाराजगी जो आप कह रहे हैं वो राहुल गांदी तो उसका चेहरा है ने सरकारिस पार्टी का चाहरा है यूपैय सरकार यूपैय टू सरकार के खिलाफ नाराजगी थी जो बहंगाई की बात हुई जो कुछ स्कैम सामने आए और स कैम सामने क्यों आएं तो हमने आटिया जैसा कानून हम बलाए तो हम चाहते थे कि गलत बात हो रही तो सामने आए और वह आई अपनी कानूनी प्रिक्रिया चल रही है उसके चलते लोगों में शायद गुसा था और वो गुसा उनुन उतारा लेकिन अब ये बात खतम हो चुक है लोगों ने उससे आप देखें कि बदला हो रहा है बिल्कुल पूरी तरह से बदला हो आपका जो मुख्य चुनावी बिंदू होगा वो क्या होगा मोधी सरकार के सौ दिन नहीं वो एक एक बाइदवे बुद्धा होगा वो चोशल वीडिया में चली रहा है उसके हमें क खास करने के जुरूति हम करेंगे महाराष्ट सरकार ने एक अर्थेवेवस्ता समाली उनीस सो निन्याने में में इस राज्य की जनता ने शिवसेना और बीजेपी की साज़ा सरकार को एक मौका दिया था पच्छानवे में दिया था साड़े चार सरका साल सरकार चली और और फी बार भी शिवसेना बी जेपी Wow community में चित्ना मर्जित जोड लगा ये महाराष्ट की जनता उस विचा ध़ाधारा को नहीं स्विकार करें कर जो गर्जार उन्कोंनी और आज प्रथम क्रवांकर कre कि ने हुहां तक लाएं और अब देखिए पिछले पॉंट साल में जो राज邏 सरकार ने काम किये है चाहे किसानों के बारे में जो दाशर के आपदा अई उसके बारे में जो काम किया जो स्वास्त के लिए हैंने काम किया है जो यूजना ने चलाई YOU सबसे ज्यादा विदेशी दिविश हमारे राज्य में होता है चाह गुजरात कुछ भी कहे और मैं खास यह करना चाहूंगा मैंने लोकसभा चुनाओं के दौरान नरेंद्र मोदिजु को चुनोती दी थी कि महाराष्ट्रा और गुजरात एक मईद 1960 को दो अलग अलग राज्य बने थे उसके पहले हमारी विकास की सीथी एक ही थी क्योंकि एक राज्य था और आज हम आगे हैं पर कैपिटा इंकम की बात करें आप सोशल सेक्टर की बात करें आपने इतने सारे मुझे एक्जैंपल्स गिना है लेकिन सच्छाई तो ये भी है क इस सब के बावजूद आप अपने एक सेफ सीट नहीं ढूंद पा रहे हैं महाराश्य में गलत बात है मैं अपने मेरी सेफ सीट ढूंदने की बात है मैं तो सुनता हूँ कि आप कराट से लड़ना चाहते हैं लेकिन आप ही के पार्टी के वहां पर वरिश निता है वो अप सब्सक्नाव के पार्ध करेंगे यानि कि आप लड़ेंगे आप विधान सबार चुनाव लड़ेंगे इस बार और लड़ेंगे और वहीं से लड़ेंगे तो आपके जो सहयोगी दल है जो आपके अलाय है एंसीपी वो आप से क्यों इतने खफाए हैं एंसीपी कोई लेता मुझे नहीं देखता जो ये कहें कि चवान सहाब बड़े देखिए बड़े साधगी वाले विए जिस वातार में मैं आया मैं आया था हमारे मुख्यमंत्री को इस्तिफ़ा देना पड़ा था कुछ घटना है घटी थी और एक विश्वास जो विवस्ता में होना चीए था वो शायद ठाए गया था ड़ल गया था चाहे प्रशाशन हो चाहे पूलिटिकल क्लास हो और उस परशिती में सिच्वेशन को स्टेबलाइज करने के लिए मुझे भीजा गया था मैं समझता हूँ कि पौने चार साल मैं मुख्यमंत्री ना हूँ एक परशिती बदल गई है लोग पिर से विश्वास विवस्ता में आ गया राज्य सरकार ने किये हुए कामों में आ गया और मैं यह हम चुनाव लड़े करता है जो कि आप नगी बात नी सुनते कि आपने अपना था तान्रा शाह वातावाण बना रखा है अब ऐसे इ celestial होता तो इतने सारी जो मिivenे निरते हैंशे कफा क्या जो नहीं अथर पर विशजें की हमने निर्ने लिए एक आमरा बनाने के कोशिश कियें और मैंने जो फोकस किया है जो निर्ने कई सालों तक प्रलमित थे पचास-पचास साल से पैंडिंग थे जो नहीं हुए थे उन पे मैंने कोशिश कि उन मुद्दों को सुल जाने की ना कि individual benefit के project उसको मैं थोड़ा जरूर पीछे रखा था कि उससे जादा मास इंट्रेस्स के प्रोजेक्ट जो आम आदमी के हित के जो मुद्धे हैं उसको अमने सुझार बावता ये इतने जो मैंने लिये थे क्या किसी पहले सरकाद ने लिये थे तो क्या ये सच नहीं है कि कही न कहीं कि आप ये कह रहे हैं सर कि NCP के नेता आप से इसे नराज हैं क्योंकि उनकी अपनी दुकान बंद हो रही थी जो ये सब देखिए जो भ्रष्टाचार की जो बाते चलती रहती हैं या पर कहा जा देखिए आप मता आप तो मुखी मंत्री हैं तो आप जाहिर तोर पर आप ये बात जानते होंगे कि जो रियल एस्टेट का मसला है बड़े एदा है जिनके रियल एस्टेट में बड़े भारी इंटरेस्ट हैं क्या वो सब इंटरेस्स हर्ट हो रहे थे आपकी निर्देशन और आपके निर्डे ने उसे तरिक्र मैंने कोशिश की कि एक तो पहले जो गलत पॉलिसी बनी थी जिसके चलते है कई गलत चीजे हो रही थी इसको मैंने मैं सुधान के कोकि केंशिश आप एक इंटरू कै developments मिलता था मिलता था वह जो दिसकृरिशनरिः एफसर एंटर्य मिलता था कि आप अर एक से मिलत टेबल जाहिए और वहां से जो भी सुविधाय चाहिए जित्ता ज्यादा एफसाई चाहिए मिलता रहता था हमने वह निरने बदल दिया हमने बता दे कि 35 प्रतिशत हरे को एफसाई अतिरिक्त मिलेगा लेकर उसके लिए पैसे देने पड़ेंगे एक निरने से मुंबई एक रियल इसेट सेक्टर में पारदशिक ताई लेवल प्लेइंग फिल्ड आया उसमें क्या हो रहा था कि कुछ चो विका सकते लेवल प्लेइंग फिल्ड जिसको आप कह रहे हैं उससे बहुत से लोगों कि अपनी जेब का नुक्सान हो गया ना इसकी शायद वह आपसे न बोड़े और सिस्टिम का बहुत ज्यादा फाइदा ना उठाए इस तरह की विवस्ता लाने के ने कोशिश की है कई जगा हम लाए है मैं नहीं समय हुदा कि पूरी तरह समसाफल हुए लेकिन आज मैं कहूंगा कि जो विवस्ता हम लाए जो नए नियम लाए उससे विका सक किसी को एक अननेसेसरी ज्यादा बेनिफिट नहीं मिल रहा है आपके इतने अच्छे गर आपने कार की हैं मान दीजे तो फिर आप NCP के साथ क्यों चुड़ाओ रणा चाहते हैं देखिए यसे शेवस्ता बीजेपी में एक रसा कशी का माहौल जो चल रहा है कि हम ज्यादा सीटे लड़ेंगे हम अपने आप लड़ जाएंगे एक कारण है कि यह संपरदाइक वादी जो ताक्ते हैं जो कम्यूनिल फोर्से से उनका खत्रा मंडरा रहा है हमेशा वो हिंजित्व की बात करते हैं हमेशा एक द्वेश की भावना बढ़काना एक पॉलिटिस को कम्यू करते हैं जो इन सीपी और कॉंग्रेस एक ही पार्टी थी उननीस सो निन्जाने में हम अलग-अलग होएं लेकिन मूल विचाधारा कॉंग्रेस की ही है इसलिए हम हमेशा अब तक पांच चुनाओ निन्जाने में में एक दूसरे के खिलाफ लड़ें उसके बात पांच चु शीव सीना देखे आपके बारे में कैसे चुटकी ले रही है शीव सीना ने अपने मुख पत्र में लिखा सामना में उन्हों लिखा कि कि आप इतनी बड़े-बड़ी बाते करते हैं, इतनी बड़े-बड़े वायदे करते हैं कि आपने प्रदेश के लिए क्या-क्या किया, लेकिन सचाई तो यह है कि ना आपके पास कोई अपनी एक सेफ कंसिटुएंजी है लड़ने के लिए, ना आप इससे पहले जब मुख्य में मंतरी था, मैंने कई महकुमों का और काम समाला है, और मुझे अगर प्रशाशन चनारे का तरीका नहीं है कहना गलत होगा, यह तो चुकि यह जो मैं बात कह रहा हूं, यह सिफ शीवजेना के लोग नहीं कह रहे हैं, यह बहुत सैसे NCP के भी नेता हैं, जो कि कहते हैं कि प्रिथिवाद चवान को अगर हटा दिया जाएं, तो कॉंग्रेस और NCP की साजा सरकार बड़ी अच्छी चल सकती हैं, ऐसा क्यों है? क्यों नाराज क्यों है आपसे? देखिए नाराज के कारण आप ही ने कुछ बता है, लेकिन अब साजा सरकार अगर नहीं अच्छी चलत ऐसा क्या बदलाव आप क्या देखते हैं? कि आप इतने आश्वरस्त जो आप देख रहे हैं, अपने विधान सभा चुनाव को लेकिन दो चीज़े हैं, एक तो यह है कि पिछले चुनाव जो हुए हैं, लोग सभा की पोलिंग के दिन भी जो बाइलेक्शन्स हुएं, महरा परखन के बाइलेक्शन हो, और कल जो बाइलेक्शन्स हुएं, उसमें देखा गया, तो एक मैं समय तो हवा थी, गुबारा था, वो मैं अदो मोदी वेव महराश्र में नहीं हैं आपके मुताबिक, नि मोदी वेव देखी उस समय तो थी, जब हम हमारा जो बहुती निराश जनक परदेशन रहा है, उस समय तो थी जरूर, लेकिन आज सौधीन सरकार चली है, जो वादे किये थी, कितने पूरे हुएं, जिस तरह से एक पूरी सत्ता एकत्रित की गई है, जो गुजरात में जिस तरह से सरकार चलाई गई, उसी तरह से प्रधान मंतरी कारेले चलने की बात हो रही है, और एक जो स्टेट्समन करके प्रधान मंतरी को बनना चाहिए, वो नहीं बन पा रहे हैं अभी तक, प्रधान मंतरी नरेंदर मूदी से, कि उनकी एक सभा में जब आप गए, शोलापूर शायद आप गए, तो आपके खिलाफ नारे बाजी हो गई, और आप उनने कुछ नारे बाजी की हो, तो मैंने छोड़ दिया, लेकिन उसी दिन, हर्याने के मुख्य मंतरी से मेरी बात ही, उन्हेंने मुझे पूछा, कि कल मेरे याँ प्रधान मंतरी आ रहे है, तुमारे याँ क्या हुआ, तो मैंने उनको बताए, कि इस तरह के घटना घटी, तो मैं का ठीक है, फो चुका होगा, मैंने कोई जादा उस पर ध्यानी दिया, मैं अपिक्षा करता था कि जो स्टेज पे बैठे थे प्रधान मंतरी और नेता लोग बैठे थे वो अपने लोगों को चुप करा लेकिन वो नहीं किया, और जब वही घटना हर्याना में अगल कॉंग्रेस और नॉन बीजेपी, जारकन में भी यह हुआ, तो इसके चलते जब निमंत्रन आया, मेट्रो के उद्गाटन का नागपूर में, जिसके चलते भी हमारी प्रस्ते जिन में नहीं कि मोदी जी के मैजिक के सामने शायब आपका मैजिक फीका पढ़ गया, फीका न प्रित्विराज चमान साहब तो चुनाव ऐसी हार रहे है, यह तो एक ऐसा चुनाव है, जहां पर जीत का कोई सवाल ही नहीं है, अगर वाकई हार होगी चमान साहब, तो आपको नहीं लगता कि आपके राजनेतिक जीवन में भी बड़ा-भारी संकट खड़ा हो सकते हैं? मेरे राजनेतिक जीवन का कोई सवाल नहीं उठा, मैं जो भी आदेश हाई कमांड से हमारे नेतरत में दिया है, मैंने वो काम पूरा करने के कोशे नहीं है, मैं चाहता हूं कि महाराश्त्रे सांप्रदाइक ताक्तों के हाथ में ना जाए, महाराश्त्रे को जो हमने एक नम जो हमने विकास काम किये है, उसके चलते कुछ होगा नहीं है। हमारी सरकार ने जो काम किये हैं विकास के काम किये हैं उसकी फैरिज देखिए, लिस देखिए क्या किसी सरकार ने इतने काम किये देखिए जो लोगों की हित के काम है आम जनता के हित के काम चवान साब आप से हम ये सवाज 19 सक्टूबर को दुबारा करेंगे जब जनता का आदेश आ गया होगा आपको बहुत बहुत शुक्रिया